सब्सक्राइब दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल क्रिकेट एंगिल पे मैं हूँ आपका दोस्त शिबम मिश्रा तो इंडिया और आस्टेलिया की बीच तीन मैचों की T20 सीरीज का दूसरा T20 मैच खिला जाएगा 23 सेप्टेमबर को विधर्भ क्रिकेट ए T20 रिकॉर्ड्स का है वहीं पर इस दूसरे T20 मुकाबले में दोनों कप्तान को टॉस जीत कर क्या करना चाहिए इसके इलावा दोस्तों इस दूसरे T20 मुकाबले में विधर्भ क्रिकेट एसोसियेशन स्टीडियम जम्था नाखपूर की पिच पर कौन से गेंदबास ज़् इस प्लेंग 11 के साथ मैदान में उतर सकती हैं तो इस एक वीडियो में आपको ये सभी जानकारी मिलने वाली है तो दोस्तों ये वीडियो होने वाली है आप सब के लिए काफी ज़्यादा इंट्रस्टिंग और इंफॉर्मेटिव इसे लास तक जरूर देखेगा लेकिन व सबसे पहले बात कर लेते हैं दूसरे T20 मुकाबले के लिए नागपूर की वेदर रिपोर्ट के बारे में तो जो वेदर फोरकास्ट निकल कर आई है इस मुकाबले के लिए वो अच्छी है जहां पर बारिश की फोरकास्ट नहीं है अगर हम टेम्परेचर की बात कर ले तो ज़ारतर cloudy conditions देखने को मिलेंगी 86% cloud cover forecast किया गया है लेकिन जो सबसे अच्छी बात है वो यह है कि बारिश की जो संभावना है वो मात्र 25% है जो की बहुत ही ज़ादा कम है तो ऐसे में दोस्तों आपको ये मुकाबला पिना किसी interruption के पूरा देखने को मिलेगा तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर थोड़ा सा first T20 match के बारे में बात कर ली जाए तो जैसे कि मैंने आपको first T20 मुकाबले की pitch report वीडियो में बताया था match exactly वैसा ही देखने को मिला इसलिए मैंने आपसे बोला था कि इस मैदान पर जो टीम चेस करेगी उसके match जीतने के chances ज़्यादा रहेंगे वहीं पर मैंने आपको ये भी बताया था कि इस pitch पर fast ballers ज़्यादा effective साबित होंगे जब कि spinners में left arm spinners अच्छी गैनबाजी कर सकते हो और wickets चटका सकते हैं वही चीज़ आपको देखने को भी मिली अक्षर पतेल ने उस मुकाबले में 3 wickets चटका है इसलिए दोस्तों मैं आपसे कहता हूँ कि आप जितनी भी pitch report और match prediction की वीडियोज हैं उसको last तक देखा करिए इससे आपको बहुत ज़्यादा knowledge और advantage मिलेगा अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं दूसरे T20 International मुकाबले के लिए विधर्ब Cricket Association Stadium जम्था नागपूर की pitch report के बारे में तो अगर हम सबसे पहले overall T20 International matches की records की बात कर लें जो कि इस मैदान पर खेले गए हैं फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने 8 matches जीते हैं जबकि सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने 3 matches जीते हैं average first innings का score 151 runs करा है जबकि average second innings का score 128 runs करा है तो दोस्तों आप इन overall T20 International matches के stats से देख सकते हो क्योंकि नाधपुर की pitch पर जिस team ने पहले innings में बैटिंग करी है उस team को ही ज़्यादा advantage मिला है और उस team ने ही ज़्यादातर मुकाबले जीते हैं क्योंकि दोस्तों इस pitch पर first innings में बैटिंग के लिए conditions अच्छी रहती है लेकिन जैसे जैसे match आगे बढ़ता जाता ये pitch बल्ले बाजी के लिए मुश्किल होती चली जाती है क्योंकि pitch low and slow हो जाती है second innings में बल्ले बाजी करना काफी ज़्यादा cut in हो जाता है इसलिए दोस्तों यहाँ पर जो team पहले बल्ले बाजी करती है बही team ज़रतर मुकाबले जीती है इसके इलावा आपको overall average innings के score भी कम नज़र आ रहे है इसका मतलब यहाँ पे बहुत ज़दा high scoring मुकाबले आपको देखने को नहीं मिलते है ज़रतर जो मुकाबले होते हैं वो medium scoring matches ही होते हैं जब first links के score हैं वो आपको 160 या 170 के आसपास ही देखने को मिलते हैं जो की काफी ज़दा अच्छा score माना जाता है first links में और इतना score chase करना इस pitch पर काफी ज़दा मुश्किल साबित होता है पिछले मुकाबले में आपने देखा था कि मुहाली के pitch पर आपको एक high scoring मुकाबला देखने को मिला था लेकिन यहां पर आपको एक medium scoring match ही देखने को मिलेगा और इसलिए दोस्तों मुझे लगता है कि इस match में जो कप्तान टॉस जीतेगा वो पहले बल्ले बाजी करने का ही फैसला करेगा इसके इलावा दोस्तों अगर हम बात कर ले इस मैदान के overall T20 international matches के records की तो जो highest total इस मैदान पर बनाया है वो शिलंका ने बनाया है इंडिया के खिलाफ 215 रन 5 विगेट के नुकसान पर वहीं पर जो lowest total है वो इंडिया का है न्यूजिलेंड के खिलाफ 79 ओल आउट इसके अलावा जो highest total chase हुआ है वो West Indies ने किया है South Africa के खिलाफ 123 रन 7 विगेट के नुकसान पर वहीं पर जो lowest total defend हुआ है वो अफगानिस्तान ने किया है West Indies के खिलाफ 123 रन 7 विगेट के नुकसान पर अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस मैदान के overall T20 international matches के scoring pattern की तो 150 के नीचे का score यहाँ पर total 7 बार देखने को मिला है जबकि 150 से 179 के बीच में teens ने 1 बार score किया है इसके लावा 170 से 189 के बीच में teens ने 3 बार score बना है जबकि 190 के उपर का score आपको सिर्फ 1 बार ही देखने को मिला है तो यह जो overall T20 international matches के scoring pattern है यह भी आपको clearly बता रहे हैं कि यह high scoring venue नहीं है यहाँ पर जितने भी matches हुए है वहाँ पर आपको ज़रतर first innings के जो score है वो 150 के नीचे ही बनते हुए नजर आए है इसका मतलब यहाँ पर ज़रतर जो मुकाबले होते हैं महाँ पर आपको medium scoring matches देखने को मिलते हैं आला कि दोस्तों इस मुकाबले में मैं expect कर रहा हूँ कि आपको जो first innings का score है वो 170 के आसपास बनता हुआ नजर आ सकता है और अगर इतना score first innings में बन जाएगा तो दोस्तों जो team first innings में बैटिंग करेगी उसके match जीतने के chances काफी ज्यादा रहेंगे इसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं इस मैदान पर खेले गए recent T20 international matches के records की तो जो पिछले 5 T20 international matches इस मैदान पर खेले गए हैं उन में से 4 matches first innings में बैटिंग करने वाली team ने जीते हैं कि सिर्फ एक match second innings में बैटिंग करने वाली team ने जीता है इसके इलावा average first innings का score 134 runs कर रहा है जबकि average second innings का score 108 runs कर रहा है तो दोस्तों आप इस last 5 T20 international matches के इस chat से भी देख सकते हो कि इस पिछ पर जो टीम पहले बल्ले बाजी कर रही है पही टीम ज़्यादा तर मुकाबले जीत रही है first innings में बैटिंग करने वाली team को काफी ज़्यादा advantage मिल रहा है क्योंकि यहाँ पर दोस्तों first innings में जो बैटिंग के लिए conditions है वो बहतर रहती है और जैसे-जैसे match बढ़ता है पिछ बल्ले बाजी के लिए काफी ज़्यादा मुश्किल हो जाती है और यही चीज़ आपको last 5 T20 international matches के average innings के scores में भी नज़र आ रही है जहाँ पर आपको दोनों innings के average score है वो बहुत ज़्यादा कम नज़र आ रहे है इसका मतलब यहाँ पर ज़्यादा तर high scoring मुकाबले नहीं होते हैं और पिछले 5 T20 international matches जो खेले गए हैं उनमें से ये भी देखा गया है कि बहुत सारे matches में जब first innings का score 150 भी बना था वो score भी यहाँ पर successfully defend हो गए थे तो अगर first innings में बैटिंग करने वाली टीम 150 या 160-165 के आसपास भी बना लेती है तो वो यहाँ पर काफी ज़दा अच्छा score माना जाएगा इसके लावा अगर हम बात कर लें पिछले 5 T20 international matches के कुछ records की तो जो highest total इस मेदान पर बनाए वो इंडिया ने बनाए है बांगलादेश के खिलाफ 174 runs for the loss of 5 wickets इसके लावा जो lowest total है वो Scotland की टीम का है Hong Kong के खिलाफ 78 for the loss of 2 wickets highest total जो chase हुआ है वो Western Deez ने किया है South Africa के खिलाफ 123 runs for the loss of 7 wickets इसके लावा जो lowest total defend हुआ है वो अफगानिस्तान ने किया है Western Deez के खिलाफ 123 runs 7 wickets के नुकसान पर दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि दूसरे T20 International मुकाबले में विधर्ब Cricket Association Stadium जम्था नाखपूर की पिच पर कौन से गेंदबास ज़्यादा effective साबित होंगे spinners या fast callers तो दोस्तों जो पिछले 5 T20 International matches इस मैदान पर खेले गए हैं अगर हम उनके records की बात कर ले तो total 38 wickets fast callers ने लिए हैं जबकि 30 wickets spinners को मिले हैं राइट आम fast callers ने 33 wickets लिए हैं लेफट आम fast callers को 5 wickets मिले हैं राइट आम off spinners ने 9 wickets लिए हैं पर तेज gain buzz हो या फिर spinners हो दोनों के लिए मदद है दोनों तरीके के gain buzz इस pitch पर effective साबित होंगे क्योंकि दोस्तों यहाँ पर हमें balling friendly pitches ही नज़र आती हैं इसलिए ज़रा तर high scoring मुकाबले नहीं होते हैं अगर हम fast callers की बात कर ले तो वो तेज gain buzz इस pitch पर effective साबित होते हैं जो अपनी गती में measurement करते हैं variations का अस्तमाल करते हैं जैसे कि slow deliveries ज्यादा fake ते हैं क्योंकि यहाँ पर pitch match जैसे जैसे आगे बढ़ता जाता है काफी ज़दा slow हों जाती है तो बल्ले पर उतनी अच्छी तरीके से नहीं आती है ऐसे में दोस्तों जो medium fast ballers है variations वाले वो इस pitch पर ज़्यादा wicket चटका सकते हैं इसके अलावा अगर हम spinners की बात कर ले तो चाहे left arm spinners हो या फिर right arm leg spinners हो उनके लिए भी इस pitch से काफी ज़्यादा मदद रहेगी especially second innings में जब इस pitch पर आधा match हो जाएगा तब ये pitch spinners के लिए और भी ज़्यादा helpful साबित हो सकती है ऐसे में दोस्तों मेरा आपको overall suggestion गही रहेगा कि अगर आप fantasy 11 बना रहे हैं तो आपको अपनी playing 11 में fast ballers और spinners दोनों को include करना चाहिए और आप 3-2 के combination के साथ जा सकते हो जहाँ पर आप 3 fast ballers और 2 spinners को अपनी fantasy 11 में रख सकते हो 2 spinners में आप एक right arm leg spinner और एक left arm spinner के साथ जा सकते हो वहीं अगर हम fast ballers की बात कर लें तो आपको उन तरीकों के fast ballers को ज्यादा लेना है जो अपनी गती में variations का इस्तमाल ज्यादा करते हैं और medium fast ballers हैं दोस्तों हम बात कर लेते हैं दूसरे T20 मुकाबले के लिए दोनों टीमों की accurate predicted playing 11 के बारे में और इतनी शांदार जीट के बात मुझे नहीं लगता कि अपनी playing 11 में कोई भी बदलाव करने वाले हैं जो कि पहले T20 मुकाबले में Australia की टीम ने जिस चीज को भी try किया वो उनके लिए काम करी जैसे कि opening में Cameron Green को भेजना master stroke साबित हुआ इसके अलावा दोस्तों गेंदबाजी में Nathan Ellis ने भी शांदार गेंदबाजी करी तो इस मुकाबले में भी मुझे लगता है कि वो आपको Josh Hazelwood और Pat Cummins को पार्टनर करते हुए नज़र आएंगे जबकि opening एक पर फिर से Cameron Green और Aaron Finch ही करेंगे तो दोस्तों इस winning combination में मुझे नहीं लगता कि कोई भी बदलाव होगा और आपको Australia की जो playing 11 है वो unchanged ही नज़र आ सकती है जहाँ पर आपको opening करते हुए नज़र आएंगे Captain Aaron Finch के साथ Cameron Green नमबर 3 पर आ सकते हैं Steve Smith नमबर 4 पर Glenn Maxwell नमबर 5 पर Josh English नमबर 6 पर Tim David नमबर 7 पर विकेट कीपर Matthew Wade नमबर 8 पर Nathan Ellis नमबर 9 पर Pat Cummins नमबर 10 पर Josh Hazelwood और नमबर 11 पर Adam Zampa आ सकते हैं इसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं दूसरे T20 मुकाबले के लिए इंडिया की predicted playing 11 के पारे में इंडिया के बल्ले बाजों ने तो पहले T20 मैच में अच्छा प्रदरिशन किया जहां पर उन्होंने फर्स्ट इनिंग्स में 208 रंद का बड़ा स्कोर बनाया लेकिन इसके बावजूद गेंद बाजों ने फिर से लेट डाउन किया इसपेशली फास पॉलर्स ने काफी ज्यादा खराब गिन बाजी करी चाहे भुवनेश्वर कुमार और हर्शल पतेल हो या फिर उमेश यदव सभी expensive साबित हुए वहीं पर डेथोवर्स स्पेशलिस्ट बुवनेश्वर कुमार और हर्शल पतेल पूरी तरीके से एक्सपोस हो गए अलाकि पहले T20 मुकाबले में टीन ने जस्पीद बुम्रा को rest दिया था और बाकी की प्लेइंग 11 में मुझे नहीं लगता कि कोई बडलाब होगा अलाकि गेनबाजों ने काफी ज़्यादा खराब प्रेजर्शन किया है लेकिन फिर भी आपको टीम उसी सेम प्लेइंग 11 के साथ ही stick करते हुए नजर आएगी तो आपको जो इंडिया की प्लेइंग 11 है वो कुछ इस प्रकार की नजर आ सकती है उपनिंग करते हुए आपको नजर आएंगे कैप्टेन रोहित चर्मा के साथ केल राहूल नमबर तीन पर आ सकते हैं विराट कोली नमबर चार पर सूर कुमार यादव नमबर 5 पर दिनेशकार्टिक जोकी दिकेट की पर है नमबर 6 पर हादिक पांडिया नमबर 7 पर अकसर पटेल नमबर 8 पर हर्चल पटेल नमबर 9 पर भुवनेशवर कुमार नमबर 10 पर जस्पुरीद पुम्रा और नमबर 11 पर युजवेंद्र चहल आ सकते हैं फ्रेंड्स ये रहा दूसरे T20 इंटरनेशनल मुकाबले के लिए विधर्ब क्रिकेट असोसियेशन स्टीडियम जम्था नाकपुर की पिछ रिपोर्ट का कम्पलीट अनैलिसिस आई होब कि आपको ये विडियो पसंद आई होगी अगर आपको ये विडियो पसंद आई है तो उसे like करें अपने दोस्तों के साथ share करें और आप हमारे channel को जरूर subscribe करें वहीं पर दोस्तों आप हमें नीचे comment box में ये ज़रूर बताएं कि पूरा पिछ रिपोर्ट का अनेलिसिस देखने के बाद आपको किस टीम की प्लेइंग 11 ज़्यादा मस्बूत नज़र आ रही है और आपके हिसाब से कौन सी टीम ये दूसरा T20 इंटरनेशनल मुकाबला जीतेगी इसके इलावा क्रिकेट मैचस की फैंटेसी प्लेइंग 11 वहींपा क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी न्यूस से सबसे पहले अपडेटेटे ट्रेनिक लिए आप हमें टेलिग्राम चैनल पर जरूर जोइन कर लें टेलिग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा सो फ्रेंड्स मिलते हैं आप से किसी नई और इंट्रस्टिंग वीडियो में तिल देन टेक केर स्टे सेफ और गुडबाए